namaste friends, कैसे हो आप सभी। भगवान आप सभी की हेल्थ को अच्छा रखे, खुश रहे आप सभी। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम ये कुछ इस तरह का mangalsutra banana सीखेंगे। तो आप देख सकते हो कितना ये प्यारा लग रहा है और इसके बीच में मैंने रुद्राक्ष डाला है और ये जो गोल्डन कलर के आपको मोती दिखाई दे रहे हैं ये असली सोने के मोती हैं और इसको बनाना बहुत ही आसान है। तो चलो बनाना सीखते हैं एकदम फ्री में। तो इसको बनाने के लिए देखिए मैंने कुछ इस तरह के ये मोती लिए हैं। तो ये इस तरह का देखिए मैंने रुद्राक्ष लिया है, ये असली रुद्राक्ष है। और इस तरह के कुछ मैंने ये सोने के मोती लिए हैं, ये असली गोल्ड के हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। ये सुनार की दुकान पर आपको आराम से मिल जाएंगे। और कुछ इस तरह के ब्लैक और छोटे बारीक येलो कलर के। और इस तरह से मैंने सुई में धागा डाल लिया। धागा जो मैंने यूज किया है ये इस तरह का क्या है, ये काफ़ी पक्का धागा होता है। और ये बारीक मैंने सुई ली है, जहाँ पर सिलाई का सामान मिलता है वहाँ पर आराम से आपको ये सुई मिल जाएगी। इस सुई से आप बारीक से बारीक मोती डाल सकते हो धागे में। अब दो लिए हैं मैंने इस तरह के, देखिए पेंच आते हैं ये इस तरह के खोलने और बंद करने के लिए। तो सबसे पहले करना क्या है, इस तरह का जो ये बारीक येलो कलर का बारीक मोती है इसको लेना है और इस तरह से धागे में डाल लेना है। धागे में इस तरह से डाल करके यहाँ पर हम इसको बांध देंगे ऐसे। देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ, इस तरह से दो तीन गांठ आपको लगानी है। सबसे पहले आपको यही करना है। और फिर इसके बाद जो ये पेंच है, एक पेंच को इस तरह से उल्टी साइड से इस तरह से डाल लेना है। और डालने के बाद ये कुछ इस तरह से यहाँ पर आ जाएगा। देखिए इस तरह से हमने खींचा तो यहाँ पर ये फंस गया और ये पेंच अब निकलेगा नहीं धागे में से। अब इस तरह से ये ब्लैक कलर के मैंने मोती लिए हैं, इनको आपको आधे आधे कर लेना है, आधी आधी मात्रा में, क्योंकि हमें दोनों साइड डालने हैं। तो मैं ये सेवेंटी फाइव सेवेंटी फाइव मोती लूँगी अलग अलग, गिन लीजिए आप पहले। तो इस तरह से पहले मैं एक साइड सेवेंटी फाइव मोती को डाल लूँगी ब्लैक कलर के जो है। इस तरह से देखिए इस सुई से बहुत ही आराम से हम मोती को डाल सकते हैं। इस तरह से आएगा, आप देख सकते हो। तो अब फटाफट हम सेवेंटी फाइव मोती इस तरह से डाल लेते हैं। तो इस तरह से देखिए हमने सेवेंटी फाइव मोती इसमें डाल लिए हैं। अब इस तरह से हमें जो ये बारीक येलो कलर का मोती है, बारीक वाला जो है, इसको इस तरह से डालना है। और फिर इसमें ये सोने का मोती डालना है और इस तरह से बारीक डालना है। फिर और फिर इस तरह से गोल्डन का मोती डालना है, सोने का, ये ऐसे देखिए। तो ये जो मेरे पास गोल्डन के मोती हैं तो ये छः हैं, तो मैं तीन तीन डालूंगी, बीच में हमें रुद्राक्ष को डालना है, तो इस तरह से मैं डाल लूँगी। तो इस तरह से देखिए मैंने तीनों मोती डाल लिए हैं। अब हमारे पास तीन और बचे हैं, वो हम रुद्राक्ष को डालकर डालेंगे। तो जो मेरे पास ये रुद्राक्ष है, ये पंचमुखी रुद्राक्ष है। आपकी राशि को जो रुद्राक्ष सूट करता हो आप वो रुद्राक्ष लें और तब mangalsutra बनाएं। रुद्राक्ष पहनने के भी काफ़ी फ़ायदे होते हैं। तो इस तरह से देखिए मैंने रुद्राक्ष डाल लिया है। अब जो हमारे पास तीन गोल्डन कलर के मोती बचे हैं उनको भी हम डाल देंगे। पहले देखिए बारीक मोती डालेंगे ये इस तरह से, फिर इस तरह से डालेंगे गोल्ड का, फिर इस तरह से येलो कलर का छोटा बारीक, फिर इस तरह से और फिर इस तरह से। और इस तरह से फटाफट फिर हम सभी ब्लैक कलर के मोती को डाल लेंगे। जो ये हमारे बाकी बचे हुए हैं सेवेंटी फाइव मोती, उनको भी हम डाल लेंगे। अगर आप बड़ा mangalsutra बनाना चाहते हो तो आप ज़्यादा मोती लीजिए ब्लैक कलर के। तो इस तरह से देखिए हमने सभी मोती को डाल दिया है। अब देखिए बाद में करना क्या है, जो ये हमारा ये पेंच बचा है तो इसको इस तरह से डालना है। और फिर एक जो ये बारीक येलो कलर का मोती है इसको लेंगे ऐसे, और फिर इस तरह से देखिए, इस तरह से मैं आपको पास से दिखा रही हूँ किस तरह से डालना है। और फिर इस तरह से पेंच के अंदर से ही हमें सुई को निकाल लेना है बाहर को, ये ऐसे। और फिर इस तरह से अच्छे से यहाँ पर इसको फंसा लेना है पेंच को, इस तरह से ये यहाँ पर फंस जाएगा पेंच। और फिर इस तरह से हम गांठ लगाएंगे धागे में, इस तरह से देखिए आप देख सकते हो। ये आपको ध्यान से देखना है, नहीं तो ये खुल जाएगा और टूट जाएगा हमारा पूरा का पूरा mangalsutra. तो इस तरह से देखिए हमने इसको अच्छे से यहाँ पर बांध दिया है। और फिर एक्स्ट्रा जो धागा है उसकी कटिंग कर देंगे। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए कितना सुंदर ये mangalsutra लग रहा है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर हम इस तरह से जो पेंच है इनको बंद कर देंगे। तो देखिए कितना प्यारा ये लग रहा है। और हमने बहुत ही आराम से इसको घर पर ही बना लिया है, बहुत ही सस्ते में। अगर हम मार्केट से लेते हैं तो काफ़ी महंगे मिलते हैं इस तरह के mangalsutra. तो फ्रेंड्स अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो friends thank you, bye bye, please watching my video.